हेलो फ्रेंड्स डब्लू सीटी देलिया अंगनवाड़ी रेकुर्मेंट 2023 की अपडेट आई है जिसके बारे में इस वीडियो में मैं आपको फोर्ड इंफॉर्मेशन देने वारी हूँ कि इसमें कौन-कौन से पोस्ट होंगे ऑनलाइन मोड होगा यह अफ्लाइन मोड होगा एप्लिकेशन फी जमा करने का या फिर इसका पेज स्केल क्या होगा एज लिमिटेशन क्या क्या होगी यह सारी चीज़े मैं इस वीडियो में बताने वादी हूँ तो आप इस वीडियो को लाज तक जरूर देखेगा तो यह जो डिपार्टमेंट है वो है और यह डेली आंगनबारी 2023 के अंतरगर्द निकला है यह और इसमें बहुत सारी पोस्ट है जैसे आंगनबारी सुपर्वाइजर, वर्कर, हेलपर, कॉडिनेटर, टीचर, असिस्टेंट यह सारे पोस्ट और भी बहुत सारे हैं इसके लिए यह एप्लिकेशन निकला है और एप्लिकेशन मोड जो होगा इसका वो ऑनलाइन होगा और इसका ओफिस्यल बेब साइट यह है www.wcddel.in इसपे जाके आप एप्लिकेशन को फिल कर सकते हैं अब इसके डिटेल इंफर्मेशन ले लेते हैं तो इसका जो जो भी कंडिटेट होंगे वो उनको must be passed 8th, 10th और 12th class और इसके एक्विवेलेंट आप क्वालिफिकेशन कोई भी होनी चाहिए means minimum आपकी 8th पास तो आप होने ही चाहिए और आंगनवारी supervisor जो post है उसके लिए कंडिटेट को graduate होनी चाहिए graduation degree उनके पास होनी चाहिए और basic computer knowledge भी उनके पास होनी चाहिए अब इनके age limit की बात कर लेते हैं तो minimum age limit इसका 18 years है और upper age limit इसका 40 years है as on 1st January 2023 और relaxation की बात करें तो इसमें SC, ST, O, B, C, P, H जो भी reserve category के होते हैं candidate उनकी government rule के according इनकी age relaxation दी जाएगी और इनके salary की बात कर लेते हैं तो आंगनवारी assistant worker जो होंगे उनकी salary 1800 से 3300 तक होगी और साथ में great pay भी उनको 300 रुपीज का दिया जाएगी साथ में मिलेगा और आंगनवारी worker जो होगे उनकी salary होगी 5000 with grade paid 300 रुपीज और आंगनवारी supervisor जो होगे उनकी salary होगी 5200 से 20200 तक और उनका grade उनको जो मिलेगा वो 2400 का मिलेगा और इसके application fees की बात करते हैं तो general OBC इन सब के लिए है 450 रुपीज और जो दूसरे state के जो भी form fill up करेंगे उनको भी 400 रुपीज और OBC जो है non creamy layer वो उनको 350 रुपीज उनका application form का भी होगा और SC ST जो भी होगे उनके लिए है 250 रुपीज सब के लिए अलग-अलग रखा गया है इसमें और इसका जो selection process है वो सबसे पहले आपका return test होगा और उसके बाद आपका document जो भी है आपका उसका verification होगा और उसके बाद interview होगा और फिर merit के हिसाब से आपका selection किया जाएगा अब इसका important date देख लेते हैं तो इसका जो application starting date है वो 31st March 2023 से start होगा और इसका last date है apply online आप कर सकते है 19 April 2023 तक 19 April तक आप इसको apply कर सकते हैं और return test और interview वगरा की date अभी जल्दी आने वादी है तो इस site पे जाके यह जो आपका site है इस पे आप जाके इसके application को आप fill कर सकते हैं ओके तो और भी job updates के बारे में आप जाना जाते हैं तो आप इस channel को subscribe कर सकते हैं इस आनवनवारी job vacancy के बारे में सारी detail मैंने दे दिये थांक्यू कर दो कर दो